स्वागत है बच्चों हमारे चैनल पर। हम आपके लिए लेकर आए हैं कक्षा छः और सात की प्रवाह कार्य पुस्तिका में से विषय हिंदी में से आकलन पत्रक ग्यारह। इससे पहले हमने सभी आकलन पत्रक और कार्यपत्रक डाल दिए हैं। आप हमारे चैनल को खोलकर अवश्य देखें। कहानी को पढ़कर प्रश्नों के उत्तर दीजिए। एक किसान के चार बेटे थे, तंदुरुस्त लेकिन निकम्मे। दिन भर आवारागिर्दी करते, कोई काम नहीं करते थे। एक बार किसान बीमार पड़ा, उसने बेटों को बुलाकर कहा, मैं अब नहीं बचूँगा, तुम लोग मेरी मृत्यु के बाद ज़मीन में गड़ा धन निकाल लेना। जल्दी ही वह चल बसा। चारों बेटों ने पूरा खेत खोद डाला, मगर कुछ हाथ न लगा। वे बहुत निराश हुए। तभी वहाँ एक ने कहा, गेहूँ बो देते हैं। उस साल बहुत अच्छी फसल हुई और उन्हें अच्छा लाभ मिला। अब वे समझ गए कि मेहनत ही धन है। प्रश्न नंबर एक है, सही उत्तर पर सही का निशान लगाइए। निकम्बे शब्द का क्या अर्थ निकलता है? कम अकल वाला या जो किसी काम का नहीं, बेकार। तो ब ऑप्शन सही होगा, जो किसी काम का नहीं, बेकार। चल बसा का क्या अर्थ है? जाकर दूसरी जगह बस गया या उसकी मृत्यु हो गई। यहाँ चल बसा का अर्थ है उसकी मृत्यु हो गई। ब ऑप्शन के आगे हम राइट कर देंगे। ग है, किसान ने मरते समय अपने बेटों से क्या कहा था? किसान ने मरते समय अपने बेटों से कहा कि तुम लोग मेरी मृत्यु के बाद जमीन में गड़ा धन निकाल लेना। प्रश्न नंबर दो, दिए गए शब्दों के विलोम शब्द लिखिए। अर्थ का अनर्थ, मृत्यु का जीवन, निराश, आशा का निराशा, बीमार का स्वस्थ, जल्दी का देर, अच्छा का बुरा। प्रश्न नंबर तीन है, दिए गए मुहावरों के अर्थ लिखकर वाक्य बनाइए। हाँ, कुछ हाथ न लगना, कुछ भी नहीं मिलना। चोरों ने पूरे घर को छान मारा पर कुछ हाथ न लगा। दूसरा है, खून पसीना एक करना, कड़ी मेहनत करना। किसान अच्छी फसल प्राप्त करने के लिए खून पसीना एक कर देते हैं। स, हाथ कंगन को आरसी क्या, प्रत्यक्ष को प्रमाण की आवश्यकता नहीं। किसी ने किसने कितनी मेहनत की, परिणाम आने पर पता चल जाएगा। हाथ कंगन को आरसी क्या। चौथा है, आस्तीन का सांप, कपटी मित्र। राजेश का दोस्त ही उसका आस्तीन का सांप निकला। तो इस तरह से यह हमारा आकलन पत्र ग्यारह कंप्लीट होता है। आगे के कार्यपत्रक और आकलन पत्र देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। धन्यवाद।